वेलकम बच्चों। तो यहाँ पे बच्चों एक और इम्पोर्टेंट टॉपिक हम लोग लेने जा रहे हैं। कई बार ऑब्जेक्टिव में भी इसकी नीड होती है और सब्जेक्टिव में भी नीड होती है। वो है हमारा Mollier Chart डायग्राम बच्चों, कि Mollier Chart डायग्राम है क्या एक्चुअली में। तो आइए इसको समझते हैं हम कि what is Mollier chart diagram. तो यहाँ पे मैं आपको ड्रॉ करके भी दिखाता हूँ और वैल्यूज़ कैसे लेते हैं ये भी समझाता हूँ। तो पहले सबसे पहले तो आपको पता होना चाहिए बच्चों कि Mollier Chart डायग्राम का पर्पस क्या है, क्यों हम बना रहे हैं। तो we know that कि हमारे पास प्योर सब्सटेंस की जब हम प्रॉब्लम सॉल्व करते हैं, या फिर हम ये बोलें इन प्योर सब्सटेंस प्रॉब्लम की हम बात करते हैं, या फिर हम ये बोलें स्टीम टेबल, स्टीम प्रॉब्लम्स की बात करते हैं, है ना, कि कोई रेनकाइन साइकिल की बात करते हैं, कहीं पर हम स्टीम पावर प्लांट की बात करते हैं, स्टीम टर्बाइन की बात करते हैं, नोजल की बात करते हैं। मतलब अप्लाइड थर्मोडायनेमिक्स में जहाँ पे भी हमने वेपर पावर साइकिल्स को लिया है बच्चों, वेपर को लिया है, प्योर सब्सटेंस को लिया है, वहाँ कहीं ना कहीं हमें जो है वो स्टीम की प्रॉपर्टी की ज़रूरत पड़ती है। तो आपको याद होगा कि किसी भी प्रॉब्लम्स में हम लोगों को हमें प्रेशर दिया रहता है कि इतने प्रेशर पे इतना बार प्रेशर है हमारे पास, इतना टेम्परेचर है हमारे पास, इतना केल्विन और डिग्री सेल्सियस हमारे पास टेम्परेचर है। तो आपको बताना होता है कि ब-, जो आपकी स्टीम है वो मान लीजिए वो बोलेगा स्टीम जो है आपकी वो वेट स्टीम है या सुपर हीटेड स्टीम है, ठीक है ना, कुछ भी बोल सकता है कि सैचुरेटेड स्टीम है, कुछ ऐसा बता देगा आपका, मतलब उसका ड्राइनेस फ्रैक्शन जो है वो बता देगा आपको। और आपको बताना होगा कि उसमें उसकी एंथैल्पी क्या है, है ना, ऐसे में उसकी एंथैल्पी क्या है, उसकी एंट्रोपी क्या है, उसका स्पेसिफिक वॉल्यूम क्या है, ऐसा कुछ आपसे पूछ सकता है, जो कि आप जानते हैं कि H F, H F G इस तरह की प्रॉपर्टी आप निकालते हैं कैलकुलेशन वाइज स्टीम टेबल के थ्रू। लेकिन Mollier Chart में आपको स्टीम टेबल देखने की जरूरत नहीं है बच्चों, आप डायरेक्ट Mollier Chart से भी ये वैल्यू निकाल सकते हो। तो Mollier Chart हमारा बेसिकली होता है एच एस डायग्राम। ये समझ लीजिए कि अगर आप कोई भी यहाँ पे डायग्राम ड्रॉ करते हैं, that is an H S diagram. एक तरफ एंथैल्पी, वर्टिकल एक्सिस में आप एंथैल्पी ले लें, मान लीजिए मैं एक वर्टिकल एक्सिस ड्रॉ करता हूँ यहाँ से, दैट इज मैं यहाँ से एक एक्सिस ड्रॉ करता हूँ कुछ इस तरह से, तो यहाँ पे मैं एक डायग्राम बनाने की कोशिश करूँगा और इधर मैं कहीं हॉरिजॉन्टल एक्सिस ड्रॉ करता हूँ, that I will show your entropy. तो याद रखिए वर्टिकल एक्सिस में एंथैल्पी ड्रॉ होती है बच्चों, और हॉरिजॉन्टल एक्सिस में जो है वो आपकी एंट्रोपी ड्रॉ होती है। तो यहाँ पे हमने वर्टिकल और हॉरिजॉन्टल एक्सिस इस तरह से बना ली है, ठीक है ना, ये आप देख सकते हैं कुछ ऐसे, क्लियर है। तो यहाँ पे मैं लिखता हूँ that is H specific enthalpy और entropy that is specific entropy, है ना। तो this is called H S diagram. तो याद रखिए Mollier Chart, Mollier Chart और मोलियर डायग्राम जो हमारा कहलाता है वो एक एच एस डायग्राम कहलाता है बच्चों। तो अब ध्यान से समझिए कि आपको याद होगा बच्चों, प्योर सब्सटेंस ग्राफ हम जब बनाते हैं टी एस डायग्राम में कहीं, तो कुछ ऐसा बनाते हैं इस तरह का, है ना, आपको याद होगा। तो इस डायग्राम में आपको पता है ये क्रिटिकल पॉइंट होता है बच्चों, ये हमारी क्या होती है, सैचुरेटेड वेपर लाइन होती है, ठीक है। तो अगर मैं इस डायग्राम को यहाँ से ऐसा कट कर दूँ, इतना इतना हिस्सा बनाऊँ इसका, तो ये डायग्राम देखो कुछ ऐसा दिखाई देगा। इतना हिस्सा बनाओ और इस फिगर को आप रोटेट कर दो, मतलब जो ये फिगर दिख रहा है इतना हिस्सा, इसको रोटेट कर दो तो कहीं ना कहीं ये कुछ ऐसा नजर आएगा बच्चों आपको। ये क्रिटिकल पॉइंट है मान लीजिए, तो ये कहीं ना कहीं जो है आपको कुछ इस तरह का नजर आएगा। जो ये पार्ट है इसको मैंने रोटेट करके ऐसे दिखा दिया किसी ग्राफ में, तो समझ रहे ना। तो बस ये समझ लीजिए यही लुक जो है इसका वही Mollier Chart है। क्लियर है। तो यहाँ पे मैं आपको प्रॉपर दिखाता हूँ वो Mollier Chart कैसे बनता है। तो ये समझ लीजिए सैचुरेटेड वेपर लाइन आपने बनाई है, इसको हम यहाँ पे ऐसे दिखाते हैं, this is your saturated vapour line. तो यहाँ पे हम ये सैचुरेटेड वेपर लाइन बच्चों कुछ इस तरह से आपकी शो करते हैं, ठीक है। कुछ इस तरह से हम यहाँ पे सैचुरेटेड वेपर लाइन आपकी शो करते हैं, लाइक this. ये आपकी कुछ सैचुरेटेड वेपर लाइन है मान लीजिए, ठीक है। मैं आपको अलग-अलग कलर से दिखाने की कोशिश करूंगा, यहाँ पे थोड़ा सा साफ बनाएं तो कुछ इस तरह से बच्चों आपकी सैचुरेटेड वेपर लाइन होती है। तो जब मैं इसको सैचुरेटेड वेपर लाइन कह रहा हूँ तो इसका ड्राइनेस फ्रैक्शन क्या हो जाएगा, ऑटोमेटिकली वन हो जाएगा, है ना। This is your saturated vapour line. तो मैं यहाँ लिख दे रहा हूँ सैचुरेटेड वेपर लाइन, ठीक है। ध्यान से देखिएगा इस चीज़ को, क्योंकि जितना आप यहाँ पे ध्यान से समझेंगे उतना आपको ये डायग्राम बहुत ईजिली और रट जाएगा बिल्कुल, ठीक है। अब देखो, तो अगर मैं यहाँ से ऐसे बना रहा हूँ और ये मेरा क्रिटिकल पॉइंट है, मान लीजिए कोई ये मेरा कोई क्रिटिकल पॉइंट है या ये मेरा कोई क्रिटिकल पॉइंट है, तो सारी लाइन्स ऐसी ही आएंगी बच्चों। तो मान लेते हैं मैं इधर मान लेता हूँ क्रिटिकल पॉइंट कहीं, ठीक है। तो सारी लाइन्स मेरी जो है वो कुछ इस तरह से ही आएंगी, है ना। तो यहाँ से मैं बाकी की लाइन्स को भी ड्रॉ कर सकता हूँ बच्चों। जो मेरी लाइन्स हैं बाकी की वो किस तरह की हैं, कुछ ऐसे। तो एक ड्राइनेस फ्रैक्शन समझ लीजिए हमारा कुछ ऐसे होगा, ये एक्स कुछ ऐसे, दूसरी कुछ ऐसे, अभी एक्चुअल फिगर भी दिखाऊंगा आपको, तीसरी कुछ ऐसे। तो अब ये समझ लीजिए ड्राइनेस फ्रैक्शन ये x is equal to one था हमारा, this is our x is equal to one, तो ये कहीं जीरो पॉइंट नाइन एट होगा, ये कहीं जीरो पॉइंट नाइन होगा, ये कहीं जीरो पॉइंट एट होगा, समझ रहे ना। तो ये वेट रीजन स्टार्ट हो गया, ये कर्व कुछ इस तरह का हो गया, समझ लीजिए जैसे होता है ना सैचुरेशन कर्व ऐसा, तो बस ऐसे का ये वाला पार्ट आपको दिखाई दे रहा है। क्लियर है।
ठीक, तो ये आपको कुछ इस तरह की लाइंस आपको दिखाई देती हैं। अब यहाँ से आपको पता है बच्चों एच एस डायग्राम में प्रेशर लाइंस कैसी होती हैं, तो प्रेशर लाइंस को मैं अलग कलर से दिखाऊं तो this will be your pressure line. Pressure line जो होती है वो यहाँ से ऐसे ऊपर जाती हुई होती है, this will be your pressure lines, कुछ इस तरह से डाइवर्जिंग टाइप की ये प्रेशर लाइंस कहलाती हैं, है ना, जो हमने नोजल वोजल के केस में भी आपको याद होगा बनाई थी, these are pressure lines. तो ये डाइवर्जिंग लाइंस जो होती हैं यहाँ से, these are called pressure lines. तो यहाँ पे आपको प्रॉपर जो है वो प्रेशर दिखाई देता है बच्चों, कि यहाँ पे हम कह सकते हैं कि प्रेशर जो है आपका वो इतना बार है। मान लीजिए मैं कहूँ यहाँ पे कि मान लीजिए एग्जांपल बोलता हूँ, हंड्रेड बार है, ये टू हंड्रेड बार है, ठीक है, इस तरह से। तो यहाँ पे मैं प्रेशर लाइंस को दिखाऊंगा, तो ऊपर ऊपर को जाएंगे तो प्रेशर आप ज़्यादा दिखा सकते हैं, टू हंड्रेड बार, हंड्रेड बार, फिफ्टी बार, टेन बार, इस टाइप से। तो ये प्रेशर लाइंस हो गई हमारी, ठीक है। अब देखिए यहाँ से हमारी आती है बच्चों अगली टेम्परेचर लाइंस। टेम्परेचर लाइंस को मैं कुछ दिखाऊं तो वो कुछ इस तरह से आती है, these are like constant temperature lines. जैसे वो कांस्टेंट प्रेशर लाइंस थी, तो ये रेड वाली हमारी कांस्टेंट टेम्परेचर लाइंस होती हैं बच्चों, लाइक this. तो इस तरह से हमारी आ जाती है कांस्टेंट टेम्परेचर लाइंस। तो ये हमारी हाई टेम्परेचर की तरफ को आ जाएंगी इस तरह से, these are called temperature lines. तो इनको मैं बोल देता हूँ कांस्टेंट टेम्परेचर लाइंस। और पहले वाली मैंने क्या बनाई, that is your constant pressure lines. अब ये इंक्रीजिंग ऑर्डर में किधर को होगा, डिक्रीजिंग ऑर्डर में किधर को, ये आपको अभी एक्चुअल ग्राफ में दिख जाएगा, ठीक है। बस इतनी चीजें हैं बच्चों। देखो प्रेशर हो गया, your temperature हो गया, और आपकी सैचुरेशन लाइन हो गई, और ये ड्राइनेस फ्रैक्शन लाइंस हो गई, कांस्टेंट ड्राइनेस फ्रैक्शन लाइन। तो तीन कांस्टेंट लाइन मैंने यहाँ पे आपको बताई। ये है हमारी, सॉरी, ये है हमारी कांस्टेंट ड्राइनेस फ्रैक्शन लाइंस, ठीक है। ये ब्लू वाली है हमारी, ब्लैक वाली है constant dryness fraction lines, blue वाली है आपकी कांस्टेंट प्रेशर लाइंस, और आपकी जो है, अ, रेड वाली जो है वो कांस्टेंट टेम्परेचर लाइंस है, ठीक है। और यहीं से हम बच्चों एक लाइन और ड्रॉ करते हैं, that is called specific volume lines. उसको हम यहाँ से नीचे इस पॉइंट से ऐसे ड्रॉ करते हैं, this is called specific volume lines, ठीक है ना। ये हमारी स्पेसिफिक वॉल्यूम लाइंस है, ये इतनी इंपॉर्टेंट नहीं रहती है यहाँ पे जब तक ऐसे बना रहे हो। आप नहीं भी बनाओगे तो ये चलेगा, लेकिन जब देखोगे Mollier Chart तो वहाँ इंपॉर्टेंट होगी स्पेसिफिक वॉल्यूम लाइंस जो ग्रीन वाली है, ठीक है। बस इतनी चीज़ें हैं बच्चों, इसके बेसिस पे आप पूरी कैलकुलेशन करते हो। तो आइए एक चार्ट देखते हैं और वहाँ से समझने की कोशिश करते हैं कि ये सब वहाँ पे क्या है। तो यहाँ पे मैं आपको एक चार्ट दिखाता हूँ बच्चों। अब इस चार्ट को थोड़ा सा नज़दीक से देखें तो आपको ये सब चीज़ यहाँ पे भी दिखाई देगी। देखिए, अब देखिए आप, बस कलर चेंज हो गया, कलर जो मैंने यहाँ वहाँ पे लिया था उससे थोड़ा चेंज हो गया। अब देखो ये रेड लाइन दिख रही है बच्चों आपको, ये है आपकी सैचुरेटेड वेपर लाइन, ये रेड लाइन जो डार्क रेड है, this is your saturated vapour line, है ना। ये डार्क रेड वाली सैचुरेटेड वेपर लाइन है, जहाँ पे ड्राइनेस फ्रैक्शन क्या है, देखो ये दिख रहा है, dryness fraction x is equal to one, है ना। आपका एच एस डायग्राम बच्चों, यहाँ एंथैल्पी है और यहाँ पे आपकी एंट्रोपी है, ठीक है, एंथैल्पी और एंट्रोपी, जिसमें सैचुरेटेड लाइन आपने बनाई ऐसे। अब उसी के नीचे नीचे जाओगे तो ड्राइनेस फ्रैक्शन क्या हो रहा है, घटता जा रहा है, देख रहे हो इस तरह से। तो ये वेट रीजन में हम जैसे जैसे जा रहे हैं ड्राइनेस फ्रैक्शन आपका घटता जा रहा है। तो ड्राइनेस फ्रैक्शन इधर से इधर को क्या हो रहा है, एक्स जो है वो घटता जा रहा है, आप वेट रीजन की तरफ जा रहे हैं। ये सुपर हीटेड रीजन है, ये वाला रीजन जो है ऊपर वाला, ये सुपर हीटेड रीजन है बच्चों आपका, ठीक है। तो dryness fraction saturated vapour line से इधर जाओगे तो सुपर हीटेड है, नीचे आओगे तो वेट रीजन है, क्लियर है। अब यहाँ से आप देखो, इधर आप देखो ये ग्रीन लाइन दिख रही है आपको पतली पतली, थोड़ा नजदीक से दिखाऊं तो देखो ग्रीन लाइन दिख रही है ये वाली, ठीक है ना, ये ग्रीन लाइन दिख रही है ना, ये वाली ग्रीन लाइन। तो इस ग्रीन लाइन में देखो आपको टेम्परेचर दिखाई देगा हंड्रेड, वन फिफ्टी। तो आप देख रहे हो जैसे जैसे ग्रीन लाइन ऊपर को जा रही है आपका टेम्परेचर जो है वो इस तरह से 300, 350, 400, ये टेम्परेचर बढ़ता जा रहा है, है ना। तो ये टेम्परेचर जो है आपका बढ़ता जा रहा है। तो ये ग्रीन वाली क्या है, ये ग्रीन लाइन जो मैं डार्क कर देता हूँ थोड़ा सा, ये ये ग्रीन लाइंस है ना, ये क्या है आपकी, this is called constant temperature lines. ये आपकी क्या है, कांस्टेंट टेम्परेचर लाइंस है। तो टेम्परेचर क्या हो रहा है, धीरे धीरे बढ़ता जा रहा है ऊपर को, जैसे जैसे लाइंस ऊपर को जा रही हैं, ठीक है। अब ये ब्लू वाली आप देख रहे हो, ब्लू वाली देख रहे हो आप, ब्लू वाली में प्रेशर देखो यहाँ पे टेन बार है, फिर ट्वेंटी बार हुआ, फिर फिफ्टी बार हुआ, फिर हंड्रेड बार हुआ, फिर टू हंड्रेड बार हुआ, फिर फाइव हंड्रेड बार हुआ। क्या हो रहा है, जैसे जैसे ये ब्लू लाइन, ब्लू लाइन दिख रही है ना यहाँ पे साफ, ये ब्लू लाइन, ये एक बार प्रेशर है, ये दो बार प्रेशर है, ये चार बार है, दस बार, बीस, पचास, सौ। तो मैंने क्या कहा था, प्रेशर क्या हो रहा है, इधर को प्रेशर जो है हमारा जैसे जैसे इधर को बढ़ रहा है प्रेशर आपका इंक्रीज करता जा रहा है, ठीक है ना, समझ रहे बात को। तो यही सेम चीज जो है यहाँ पे आपकी क्या दिखा रही है, ये ब्लू लाइन जो है वो आपका प्रेशर लाइन्स है, ये प्रेशर दिखा रही है, ठीक है। तो बनाने की जरूरत नहीं है, ठीक है। स्पेसिफिक वॉल्यूम मैंने कहा ना जल्दी से इसमें नहीं दिखाने की जरूरत है, तो उन्होंने नहीं दिखाई है। अब देखो, देखना कितना आसान है बच्चों, ये एंथैल्पीज की वैल्यू है चार हज़ार, पैंतीस सौ, तीन हज़ार, पच्चीस सौ, दो हज़ार, और ये आपकी एंट्रोपी की वैल्यूज़ है सामने दिख रही हैं। तो अब वैल्यू कैसे देखते हैं बच्चों, मान लीजिए आपको बोलता है प्रेशर है आपका टू हंड्रेड बार, अब मैं हाईलाइट कर देता हूँ, मान लीजिए प्रेशर है आपका 200 बार, तो 200 बार प्रेशर है और वो बोलता है 200 बार प्रेशर है और 600 डिग्री, या मैं बोलूँ 50 बार प्रेशर है और 500 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर है। तो आप क्या करेंगे, अब आप यहाँ से चलेंगे बच्चों, अब आप यहाँ से चलेंगे कि भाई 50 बार प्रेशर है तो 50 बार प्रेशर लाइन में आप नीचे आते रहे, नीचे आते रहे, और टेम्परेचर उसने क्या बोला 500, तो यहाँ से इधर आते रहे, आते रहे, आते रहे, आते रहे। अब देखो इस पॉइंट पे अगर आप देखोगे इस पॉइंट पे अगर आप देखोगे तो इस पॉइंट पे क्या हो रहा है, इस पॉइंट पे आप देख रहे हो कि 50 बार प्रेशर है इस पॉइंट पे, ठीक है, थोड़ा इधर बना दिया मैंने, इस पॉइंट पे 50 बार प्रेशर है बच्चों, ठीक है ना। ये देखो इस पॉइंट पे इधर से अगर मैं मिलाऊं तो 50 बार प्रेशर है मान लीजिए, और 500 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर है। तो अगर वो मुझे कंडीशन देता है कि मेरा प्रेशर 50 बार है और 500 डिग्री सेल्सियस मेरा टेम्परेचर है, ठीक है, तो अब आप यहाँ पे बताएँ कि मेरा एंथैल्पी कितना होगा। तो आप यहाँ से सीधा सीधा देख सकते हैं सामने एंथैल्पी, तो ये हुआ एंथैल्पी और ये हुई एंट्रोपी, समझ रहे ना, इस तरह से। अब एक स्टेट से दूसरी स्टेट में जा रहा है, इस, इस पॉइंट से वो कह रहा है कि ड्राइनेस फ्रैक्शन यहाँ आ जाओ कहीं, तो उसके हिसाब से आप सेकंड पॉइंट ले लेंगे और वहाँ से वहाँ तक एंथैल्पी का चेंज निकाल देंगे। तो सिंपल ये तरीका होता है बच्चों Mollier Chart से। यहाँ पे आपको बहुत आसानी से डायरेक्ट एंथैल्पी की वैल्यू मिल जाती है, आपको कुछ H F G, H G ये सब कुछ करने की जरूरत नहीं है, आप सीधा सीधा वैल्यू जो है वो एंथैल्पी एंट्रोपी की वैल्यूज ले सकते हैं यहाँ से। Same with specific volume also, clear है। तो this is all about your Mollier chart बच्चों। तो I hope इसको आप एक्सप्लेन भी कर देंगे कहीं पर, जब एक्सप्लेन करेंगे तो ये लाइंस प्रॉपर बताइएगा, कांस्टेंट प्रेशर लाइन क्या है, कांस्टेंट टेम्परेचर लाइन क्या है, वो किधर की तरफ को बढ़ती है, किधर की तरफ को घटती है, तो ये आपको डायग्राम से ही शो करना पड़ेगा अपने। तो इसी डायग्राम को आप प्रॉपर दिखा सकते हैं कहीं पर अगर आप मेन्स के लिए लिख रहे हैं, और अगर थ्योरेटिकल बात कर रहे हैं तो आपको सीधा सीधा पूछा जाएगा कि ऊपर से आती हुई लाइन्स कौन सी होती है, साइड में लाइन्स जो जाती है वो कौन सी होती हैं, ठीक है ना। तो वहाँ से आप आराम से आंसर कर सकते हैं। तो thank you very much guys, इससे आपको Mollier chart I think clear हो गया होगा।